तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम आज से जो स्टार्ट करने वाले हैं वो है Computer. जी हाँ, बहुत सारे प्रतियोगी परीक्षाओं में Computer को जोड़ दिया गया है और मध्य प्रदेश के तो बहुत सारे एग्जाम्स में आ ही रहा है। मध्य प्रदेश के साथ साथ अगर आप देखें तो, अ, पीएससी और स्टेट पीएससीज में आता है। और भैया आजकल डिजिटल युग चल रहा है तो Computer हर एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस इस सब्जेक्ट से बनते हैं जिसको हम यहाँ पूरा डिस्कस करने वाला है, ठीक है। तो शुरू से अंत तक हमें पूरी चीजें यहाँ डिस्कस करनी है, बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक चलने वाले हैं हम Computer में। तो आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल स्टार्ट ही कर रहे हैं इंट्रोडक्शन के बारे में। Computer का क्या इंट्रोडक्शन है, है क्या Computer, क्या उसकी, आ, प्रोज है, क्या कॉन्स है, मतलब क्या उसकी लिमिटेशंस हो सकती है, क्या उसकी हाँ जो लाभ हो सकते हैं, वो सारी चीज़ों को हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों मैं भी शेयर कर देना इसको ताकि उनका भी भला हो जाए। और चैनल सब्सक्राइब करना तो भूलना ही नहीं, क्यों? क्योंकि यही तो होगी सारी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी आपकी। चलिए तो स्टार्ट करें Computer के बारे में। क्या है इंट्रोडक्शन? इंट्रोडक्शन मतलब आप समझ पाते हैं ना, इसको हम बात कर रहे हैं इंट्रोड्यूस करवाना, है ना। Computer आज ये जो शब्द है ये आप सभी लोगों से हटके नहीं है और बहुत ईजी सब्जेक्ट लगता है बहुत सारे बच्चों को, तो बस कुछ क्वेश्चंस में हम भटक जाते हैं, अटक जाते हैं, क्योंकि हमें चीजें क्लियर नहीं हो पाती। तो Computer आप सभी जानते हैं बहुत अच्छे से, ये कीबोर्ड बना है वैसे भी आप जानते हैं। Computer ये जो शब्द था शुरुआत में अगर मैं आपको बताऊं तो ये एक ग्रीक वर्ड है। क्या है भैया? ग्रीक वर्ड है। ग्रीक वर्ड से बना है Computer. उस समय की बात है जब इसको आविष्कारित किया गया था तो कंप्यूट का नाम आपने सुना होगा। कंप्यूट का मतलब होता है कैलकुलेशन। क्या मतलब होता है? कैलकुलेशन। कैलकुलेशन का मतलब होता है हिंदी में गणना। क्या मतलब होता है? गणना। तो इसको इनिशियली जो बनाया गया था Computer को, वो गणना करने के लिए बनाया गया था। लेकिन आज सच्चाई ये है कि Computer का यूज गणना के लिए नहीं होता है। होता है क्या? उसके अलावा जितनी चीजें सब में हो रहा है, वीडियो बनाने में हो रहा है, भाई ये भी तो Computer ही लग रहा है जो आप सामने देख पा रहे हैं, है ना। और मूवीज के अलावा और बहुत सारी चीजों में, हर प्रकार की चीजों में Computer का यूज होने लग गया है। तो अब आज के समय में तो ये ग्रीक वर्ड कंप्यूट का तो मतलब Computer से निकालने का तो मतलब होता ही नहीं है। लेकिन चलो ठीक है, ये जरूरी चीज है तो वो जानना जरूरी था। ये कॉन्सेप्ट में लिखा हुआ है यहाँ पे कि इसकी उत्पत्ति जो है वो ग्रीक भाषा के वर्ड कंप्यूट से हुई थी और इसका मतलब कैलकुलेशन होता है। कैलकुलेशन मतलब गणना करना। हालांकि बहुत सरल परिभाषा जो Computer की है वो आप सभी जानते हैं कि Computer एक क्या है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और इसका काम किसके लिए होता है? गणना करने के लिए किया जाता है। तो ये आप सभी बहुत अच्छे जानते हैं। आप Computer का खुद का दिमाग होता नहीं है। Computer को क्या करना होता है, हमें इनपुट प्रोवाइड कराना होता है, है कि नहीं? सो वो भैया जो भी निर्देश हम देते हैं उस निर्देशों के पालन करने के बाद आउटपुट प्रदान करता है, है ना। हाँ, वही सारी चीजें हैं कि निर्देशों का पालन करके ये क्या करता है, आउटपुट प्रदान करता है। और अब Computer जो है इसका प्रयोग सीमित न रह के व्यापक हो गया, बहुत विस्तारित क्षेत्र Computer का हो गया और इसीलिए प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाने लग गया, है ना। तो इन सारी चीजों को हमें बहुत अच्छे से समझना है। अब देखें सबसे पहले, सबसे पहले Computer का फुल फॉर्म, जो Computer नाम रखा गया हमारे द्वारा, तो Computer क्यों नाम रखा? और कुछ नाम भी तो रख सकते थे, रख सकते थे कि नहीं रख सकते? बिल्कुल रख सकते थे, लेकिन Computer नाम जो है इसका फुल फॉर्म कई बार पूछ लिया जाता है कि Computer का फुल फॉर्म क्या है। सीधा सीधा एग्जाम में आता है, सीधा सीधा आता है और इसको आपको याद रखना है। क्या भैया, इसको याद रख लेना है कि Computer का फुल फॉर्म क्या है। तो एक एक शब्द उठा लो, यहां सी आ जाएगा, है ना, फिर ओ आ जाएगा, एम आ जाएगा, पी आ जाएगा, ऐसे खिसकते हुए यू आ जाएगा, टी और ई और आर। सो सी से सबसे पहले कॉमनली ऑपरेशन मशीन, ये क्या है? कॉमनली ऑपरेशन करने वाली मशीन है, किस पे? Particularly use for technical education और रिसर्च के लिए। क्या भैया, पर्टिकुलर किस चीज के यूज के लिए? हाँ जी, ये टेक्निकल, एजुकेशनल और रिसर्च पर्पस के लिए ये कॉमनली ऑपरेशन प्रोवाइड करने के लिए स्टार्ट करी गई थी और इसीलिए इसका नाम क्या रख दिया? Computer रख दिया। तो Computer का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Commonly operation machine particularly use for technical education and क्या, हाँ भैया रिसर्च। तो आजकल तो आर एन डी चल ही रहा है, Computer से वही हो रहा है, गणना कर रहे नहीं है, अब गणना बंद हो गई, रिसर्च होना चालू हो गया। अब Computer क्या होता है? तो Computer बहुत बेसिक सी चीज है, Computer बहुत सारी चीजों के समूह को बोलते हैं Computer. क्या क्या होता है इसमें? सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें बहुत सारे हार्डवेयर होते हैं। हार्डवेयर आप समझते हैं, हार्डवेयर का मतलब क्या है? वे सारी चीजें जो हार्ड होती हैं, हार्ड होती हैं जिनको हम छू सकते हैं, है ना। हाँ, वो बेसिक वही चीज होती है हार्डवेयर। और सॉफ्टवेयर ऐसे समूह होते हैं जो कि क्या होते हैं, ये बहुत सारी एप्लीकेशंस वगैरह के समूह होते हैं जिन पे काम किया जाता है, जिनके द्वारा Computer कार्य करता है। और फिर करना कराता कौन है ये भैया? हार्डवेयर, ये तो मशीनें हो गई, है ना। चाहे हम कीबोर्ड की बात कर लें, यहाँ पे कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड के अलावा माउस हो गया, ये, ये जो हम बात कर रहे हैं ये टच पैड है ना, पॉइंटर है ये, ये भी क्या है, ये हार्डवेयर है, इसको छू सकते हैं। ये स्क्रीन जो है इसको भी छू सकते हैं, ये भी हार्डवेयर है। लेकिन इसके अंदर जो प्रोग्राम चल रहा है वो सॉफ्टवेयर है, उसको नहीं छू सकते ना हम, छू सकते नहीं छू सकते। अच्छा, ये कर कौन रहा है, इन दोनों के बीच में इंटरफेस कौन करा रहा है? मैं करा रहा हूं, यूजर हूं मैं, है कि नहीं। तो इन तीनों के समूह को मिलकर क्या है, Computer कहा जाता है। समझ पा रहे हो? यही लिखा है Computer सिस्टम क्या है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूजर से मिलकर बनता है। हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूजर से मिलकर Computer बन जाता है। समझ पा रहे हो? हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूजर, इन सबको मिला के क्या बन गया, एक Computer बन जाता है। बहुत बढ़िया, ये सारी चीजें तो क्लियर हो गई। अब Computer की अपन क्या करेंगे, हार्डवेयर क्या होता है? हार्डवेयर वही चीज है, सभी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट जो हैं हार्डवेयर कहलाते हैं Computer के, है ना, जिसको हम छू सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जिसे छू सकते हैं वो हार्डवेयर है। जैसे अगर हम बात करें तो कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ये सारे हार्डवेयर कहलाते हैं।
इसके बाद सॉफ्टवेयर की बात करें तो एप्लीकेशन या प्रोग्राम जो चल रहे हैं, जो सिस्टम के अंदर चलते हैं, वो सभी क्या कहलाते हैं, सॉफ्टवेयर कहते हैं। इन्हें नहीं छू सकते हम भाई, इनको बिल्कुल नहीं छू सकते हैं। जैसे एमएस ऑफिस हो गया, है ना, हो गया कि नहीं, तो ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी आपकी, सॉफ्टवेयर हो जाएंगी। और यूजर क्या है, जो computer का यूज करते हैं उन्हें यूजर कहते हैं, है ना, हम यूज कर रहे हैं तो वो यूजर हो जाएंगे। इसमें ही वो प्रोग्राम को लिखते हैं, इनपुट प्रोवाइड कराते हैं, तभी तो आउटपुट मिलेगा ना भाई, है ना, सो यूजर कहलाते हैं। तो यही चीजें मिलके क्या है, computer बन जाती है। अब computer की हम अगर बात करें, कैपेबिलिटीज की बात करें, अच्छाई, है ना, क्या क्या कैपेबिलिटी है computer में, तो आज तो बहुत सारी कैपेबिलिटीज इसकी बढ़ती चली जा रही है। कुछ लिमिटेशंस भी हैं, जी हाँ, तो दोनों चीजों पे हम बात करेंगे इस वीडियो में। इसके बाद बस खत्म कर देंगे इस वीडियो को, बहुत लंबा नहीं खींचेंगे। कैपेबिलिटीज की बात करेंगे और लिमिटेशंस की बात करेंगे। किसकी कैपेबिलिटीज, यानी क्या इसमें कैपेबिलिटीज हैं, है ना। तो कैपेबिलिटीज देखें अगर, तो computer में बहुत सारे गुण हैं या क्षमताएं हैं। कैपेबिलिटी को हिंदी में क्षमता कहते हैं, तो बहुत सारी क्षमताएं होती हैं। क्या क्या क्षमताएं हैं, एक तो उसकी स्पीड। अब देखो शुरुआत से हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे क्या पीढ़ियों की बात करेंगे, computer की पीढ़ी है और वहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो भाई पीढ़ी दर पीढ़ी, है ना, जैसी computer की शुरुआत हुई one G, second G, two G, three G, four G, मतलब ये फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन, है ना, पीढ़ी को बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में जनरेशन, ठीक है। तो one G, two G, three G, four G, five G तक की ये सीरीज चल गई है, जनरेशन आ चुकी है। तो इनमें स्पीड बढ़ी है और स्पीड बढ़ने के पीछे उनके कंपोनेंट्स की बात है कि मेमोरी कंपोनेंट्स क्या हो गए, किस प्रकार से चीजें बढ़ी, तो वो स्पीड बढ़ती चली गई। और आज तो हम क्या बताएं, जीबीज छोड़ दो, टीबीज में बहुत तेजी से स्पीड बढ़ती चली जा रही है। तो स्पीड एक बहुत बड़ी कैपेबिलिटी है computer की, ठीक है। इसके अलावा एक्यूरेसी, एक्यूरेसी <clears throat> समझते हैं ना आप बिल्कुल, हाँ भैया, एक्यूरेसी मतलब 99.999999999% क्या है, ये एक्यूरेसी से अपनी गणनाएं करता है। एक्यूरेसी से अगर बस शर्त क्या है कि इसमें सही इनपुट प्रोवाइड किया गया हो, गलत कर दोगे तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर सही इनपुट आपने प्रोवाइड किया है तो बिल्कुल एक्यूरेट ये आपको आंसर देगा। एक्यूरेसी इसकी बहुत अच्छी होती है। तो ये कैपेबिलिटीज है computer की। इसके अलावा यहां वर्सेटैलिटी, वर्सेटैलिटी का मतलब क्या होता है, वर्सेटैलिटी मतलब बहुत सारी चीजों में क्या हो जाना, कार्य कर सकता है, है ना। तो वर्सेटैलिटी इसकी कैपेबिलिटी हो गई, डेलीजेंस हो गया, है ना। ऑटोमेशन आज हम यूज कर रहे हैं, है ना। ऑटोमेशन का मतलब computer से हम काम करवाने लग गए, अलग-अलग फील्ड में रोबोट्स बनाना चालू कर दिए, तो ऑटोमेशन का कार्य यहाँ पे हो रहा है। हाई स्टोरेज, स्टोरेज कैपेबिलिटी बढ़ती चली जा रही है। एक समय था जब शुरुआती, आ, जो मेमोरी बनाई गई थी वो बहुत बड़े कमरे में भरी गई थी और वो उसकी कैपेबिलिटीज केबी में हुआ करती थी, और आजकल तो छोटी-छोटी चिप में जीबीज और टीबीज भर गए, समझ रहे हो। तो इसकी स्टोरेज कैपेबिलिटी बढ़ती चली जा रही है, रिलायबिलिटी, इस पे भरोसा बढ़ता चला जा रहा है computer में। तो ये क्या है, कैपेबिलिटीज है। एक एक को और अच्छे से समझे अगर, तो देखो भैया स्पीड की बात करें तो computer बहुत तेज गति से कार्य करता है, सच्चाई है। जैसे अगर हम बात करें तो एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन करने के लिए अगर हम करेंगे, गुणा भाग करने करेंगे तो हमें थोड़ा टाइम लग जाएगा, लेकिन बहुत तेजी से क्या है computer क्या कर लेता है, कम समय में कंप्लीट कर लेता है वो गणना।
ठीक है, बहुत अच्छी बात है। और कैलकुलेशन लाखों तक की कैलकुलेशन ये बड़ी जल्दी कर लेते हैं, हमें तो टाइम लग जाता है। ठीक है भाई, एक्यूरेसी की बात करें तो वही सारी चीजें हैं। एक्यूरेसी का मतलब वही है कि इसके द्वारा जो शुद्धता है कार्य करने की वो बहुत ही विश्वसनीय होती है। किसी भी प्रोसेस को बार-बार करने पर भी Computer गलत जवाब नहीं देता, वही एक ही रिजल्ट प्रोवाइड करता है अगर सेम चीज दी गई है तो। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें, <clears throat> चलो कैपेबिलिटीज में वर्सेटैलिटी की बात करें तो वर्सेटैलिटी की मैं Computer बहुत सारे अलग-अलग उपयोग में लाया जाने लग गया है। जी हाँ, इसमें अगर हम बात करें तो इसका काम मूवी बनाने में, रिपोर्ट बनाने में, पिक्चर बनाने में, किसी भी प्रकार की मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने में, इसके अलावा और बहुत सारी विधाओं में इसका यूज किया जाने लग गया है। तो भाई वर्सेटैलिटी बढ़ती चली जा रही है Computer की। साथ ही साथ डेलिजेंस की बात करें, डेलिजेंस का मतलब क्या है यहाँ पे कि भैया Computer जो है वो थकता नहीं है। आदमी तो थक जाता है, भैया मैं ज्यादा वीडियो बना लूंगा, मैं ज्यादा समझा दूंगा, मैं थक जाऊंगा, आप ज्यादा पढ़ लोगे आप थक जाओगे, आप ज्यादा काम करोगे आप थक जाओगे, लेकिन Computer क्या है, Computer तो मशीन है और मशीन थकती नहीं है, तो डेलिजेंसी बढ़ गई है। जी हाँ, तो भाई ना रुकता है ना थकता है और शिकायत भी नहीं करता कि अरे यार खाना नहीं खाया, सिर दर्द हो रहा, पेट दर्द हो रहा, पाँव दर्द हो रहा है, शरीर दुख रहा है, नहीं, कोई शिकायत नहीं, काम करता रहेगा, करता रहेगा, करता रहेगा। हाँ, उसको समय समय पे क्या है करते रहो, चार्ज और सारी चीजें उसकी होती रहनी चाहिए। ठीक है, तो ये डेलिजेंसी बहुत अच्छी है। इसके बाद हम बात करें रिमेंबरिंग। रिमेंबरिंग मतलब याद रखने की योग्यता। जी हाँ, अपनी मेमोरी को इतना शार्प करे हुए है कि डेटा स्टोर कर लेता है। पहले हमारे दिमाग में भी डेटा स्टोर होता था, अब आजकल हम डिपेंड हो गए किस पे, Computer पे डिपेंड हो गए, तो वो पूरी क्षमता उनमें चली गई, अपने पास तो कुछ नहीं बचता, हम सब भूल जाते हैं, है कि नहीं। हाँ, तो पहले अपने पास होती थी, अब डेटा स्टोर करने की क्षमता इनके पास आ गई है। तो ये बहुत अच्छे से रिमेंबरिंग की इनकी कैपेबिलिटी होती है, जो कि रिमेंबर कर लेते हैं, डेटा स्टोर कर लेते हैं, तो इन्हें बार-बार वही निर्देश नहीं देने पड़ते हैं, समझ रहे। तो ये सारी कैपेबिलिटी है किसकी, Computer की। और लिमिटेशंस भी तो होती है हर चीज की, तो क्या लिमिटेशन है वो और देख लो। लिमिटेशन मतलब होता है कमियां, ठीक है। तो बहुत सारी चीज, हर कोई भगवान तो है नहीं, है ना, कमी तो हर किसी में होती है। तो Computer भी बनाया तो मानव ने है, जब मानव में कमी है तो भाई Computer में कैसे कमी ना हो, तो कमियां हैं इसकी। क्या है कुछ कमियां, देखो भाई अगर बात करें तो लेक ऑफ इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस का मतलब क्या है, बौद्धिक क्षमता, बुद्धि नहीं है Computer में। अगर बुद्धि हो जाती तो भैया वो फिर अपने को हाँ समस्या पैदा कर देते, तो इंटेलिजेंस की कमी है। दूसरा lack of common sense, common sense भी नहीं है, कॉमन सेंस नाम की कोई चीज नहीं है तुम में, ऐसा बोल देते ना। तो वैसे Computer के अंदर भी कॉमन सेंस नहीं है, उसको जब तक आप इनपुट दोगे नहीं और जैसा इनपुट दोगे वैसा वो बताएगा उसका आउटपुट, समझ पा रहे हो। वही सारी चीजें, इंटेलिजेंस भी नहीं है कि नहीं उसको गर्मी लग रही है, अपन कहते हैं कि नहीं 25 डिग्री है, वो कहते हैं नहीं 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 25 नहीं है 24 डिग्री है, बोलेगा नहीं वो। हाँ सेंसर्स लगे हो तो वो बात अलग है कि आजकल हमने बहुत सारी चीजों में विकास कर लिया है, वो अलग है। अनेबल टू सेल्फ प्रोटेक्शन, भाई आपने सुना ही होगा कि वायरस आ गए Computer में, खराब हो गया Computer, ये अटैक हो गया, वो अटैक हो गया, है ना, मालवेयर आ गए। तो ये सारी चीजें क्या है कि वो सेल्फ प्रोटेक्शन नहीं कर सकता अपना। अपन को दिख रहा है अपन पैदल चल रहे हैं सड़क पर और सामने से कार आ रही है, गाड़ी आ रही है, दुर्घटना हो सकती है, तो हमें सेल्फ प्रोटेक्शन पता है कि नहीं भैया हट जाओ नहीं तो एक्सीडेंट हो जाएगा। Computer को नहीं पता कि एक्सीडेंट होगा कि नहीं होगा, तो सेल्फ प्रोटेक्शन वो नहीं कर सकता। समझ पा रहे हैं? बहुत बढ़िया। नो फीलिंग, कोई फीलिंग ही नहीं है भाई, फीलिंग ही नहीं तो टेंशन ही नहीं। फीलिंग होना बड़ी समस्या की बात है, है ना, नहीं तो मानव मन है और फीलिंग हो जाती है और फीलिंग हो जाती तो पढ़ाई बंद हो जाती है और वहीं खो जाते हैं, है ना, खो गया आसमां। तो वही चीज है, इसकी कोई फीलिंग नहीं है, अपना काम बराबर करता रहता है, जो काम दे दो वही करेगा। No self dependence, self dependent नहीं है, हम पे डिपेंडेंट है, जब तक इनपुट नहीं दोगे तब तक वो बैठा रहेगा कि भैया कुछ तो कर दो, नहीं तो बैठा रहेगा। तो डिपेंडेंट हम हैं, वो सेल्फ डिपेंडेंट नहीं है, याद रखिएगा। जब तक इनपुट ना दिया जाए तब तक आउटपुट या प्रोसेसिंग होगी ही नहीं। तो ये सारी लिमिटेशंस हैं किसकी, Computer की। बहुत सारी कैपेबिलिटी पे बात करी और बहुत सारी लिमिटेशन पे बात करी, कॉन्सेप्ट समझा Computer का और बेसिक हमने Computer का समझ लिया। तो इस वीडियो में बस हम यहीं से शुरुआत करने वाले हैं। अगले वीडियो में पीडीओ की बात करेंगे जहां से क्वेश्चन पक्के में आता है। Computer याद रखना, यहां से दो क्वेश्चन एटलीस्ट बनते हैं, कई बार स्पीड से रिलेटेड या फिर इनकी लिमिटेशन या इनकी जितनी कैपेबिलिटीज हैं उनसे क्वेश्चन आ जाता है, Computer का फुल फॉर्म आ ही जाता है, Computer की डेफिनेशन आ जाती है। तो ये सारे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं जिनको आपको याद रखना है। अगली वीडियो में हम पीढ़ियों की बात करेंगे, जनरेशंस कैसे कैसे विकास होता चला गया Computer के बारे में, और धीरे धीरे हम बढ़ते चले जाएंगे बेसिक टू एडवांस तक। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए।